आप यूट्यूब के साथ साथ हमारा वीडियोज इंडियाज लार्जेस फ्री एजुकेशनल एप अनेकैडमी में भी देखें वहाँ हमारे वीडियो के लेसन्स आ रहे हैं वहाँ केमिस्ट्री को सीखने समझने का अच्छा मौका मिलेगा अनकैडमी में टॉपिक क्लेरेंस के साथ साथ नोड्स भी होगा एमसी क्यूज भी होंगे अबजेक्टिव और सबजेक्टिव कोश्चन भी होंगे और उनके सॉलूशन भी होगा अनकैडमी एजुकेशनल एप बहुती अच्छा माध्यम है यहाँ पर आप कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोज कर सकते हैं इसके लिए आप सबसे पहले अनकैडमी एप को प्ले स्टोर से अपने मॉबाइल में इंस्टाल कर लीजेए अनकैडमी एप में विक्रम हैप केमिस्ट्री को सर्च कीजे जिससे मेरे केमिस्ट्री के लेसन मिल जाएंगे या मैंने इस वीडियो के डिस्कुप्शन बॉक्स में नीचे आपको अनकैडमी के लिंक दे दिये हैं उसे क्लिक केजे आपको अनकैडमी में मेरा लेसन मिल जाएगा यह आपने फंक्शनल कृप देखे हैं इसमें prefix और suffix आपने देखा है prefix का नाम कब करते हैं suffix का नाम कब करते हैं और दोनों का नाम का उप्योग कब करते हैं ये आपको बता चल गया है अगर आप इसके बारे में नहीं जानते हैं तो इससे पहले वाली वीडियो देखे और जब भी मैं हर बार यही बोलती आ रहा हूँ कि हर बार एक ही बात पर रहता हूँ मैं कि इससे पहले के प्रिवेश वीडियो जो है उनको पहले देखते हुए इस जगा पर आईए इसमें मत आईए इसके लिए हमने नीचे लिंक दे दिये हैं उस लिंक में जाईए और एक स्पेशल सफिक्स शब्द का उप्योग करते हैं मैंने यहां पर लिख दिया है स्पेशल सफिक्स यह क्या होते हैं और कभी यूज करते हैं इनको समझेंगे फर्स्ट साइक्लिक कंपॉंड में सेकंड दो से अधिक बार दो से अधिक बार कारबन युक्ट फंक्शनल ग्रूप आने पर कारबन युक्ट फंक्शनल ग्रूप में जब आता है तो दो इस सिति में साइक्लिक कंपॉंड याने चक्रियोगिक और जब दो से अधिक बार ये ग्रूप आता है तब स्पेशल सफिक्स का उप्योग करते हैं कारबन युक्ट ये वाला कारबन युक्ट क्या है फंक्शनल ग्रूप है सी ओ ओ एच इसका प्रिफिक्स है कार्बॉक्सी सफिक्स है होइक एसिट तो इसका स्पेशल सफिक्स नेम होगा कर्बॉक्सलिक एसिट है इसी तरह से ये एमाइड वाले में इसका स्पेशल सफिक्स होगा कर्बामाइड कार्ब, एमाइट, कार्बमाइट यह आप देखेंगे LDH, इसके लिए भी यूज होगा कार्बलडिहाइट कार्बलडिहाइट साइनाइट कार्ब डेल साइनाइट, कार्बनैट्राइल कार्बनेट्राइल का उप्योग किया जाएगा बाकी जगों पर जदरूत नहीं पड़ेगी बस इतनी जगों पर देखेंगे यह देखें कार्भेलाइट यह वाला और है हैलो कार्बोनेल में कार्भेलाइट कार्ब हेलाइट ये इतनी जोगों पर हमने बताया यहां पर देहां देंगे मालने चाहिए ऐसा कोई कंपॉंड है इसमें OH लगा हुआ है तो कोई बाद दें अराम से इसका नाम करन कर सकते हैं चेन ये है 1, 2, 3, 3 कार्बन की चेन है साइक्लो लगाते हैं तो साइक्लो हो गया तीन कार्बन का चेन है इसलिए इसमें हो गया प्रोप सिंगल बॉंड है इसलिए हो गया एन तो क्या होँआ साइक्लो प्रोपेन इसका नाम है पर इसमें लगा हुआ हुआ है COOH लगा हो तब कैसे करेंगे यह कार्बन है यहां से रिंग स्टार्ट नहीं कर सकते यहां से चेन स्टार्ट नहीं कर सकते कि 1, 2, 3, 4 क्योंकि ऐसा करना पड़ता है आपने देखे होंगे जो खुला चेन होगा उसमें ऐसा करते हैं पर यहां पर ऐसा नहीं कर सकते हैं क्योंकि यह जो है वो इस चेन से इस रिंग से बाहर है तब इस कंडिशन में यह कार्बन बन होगा 2, 3 होगा तो यह साइकलो प्रोपेन ही होगा परन तो इसका पूरा नाम लिखना है इसके साथ इसके नाम के साथ सिप OEKCID नहीं लिख सकते हैं क्योंकि इसके साथ कार्बन आ रहा है कार्बन को हम इसको नहीं दिये हैं तो इस जगा पर कार्बन है तो कार्बन होने के विज़ए इसके में कार्ब शब्द लगईगा तो इसको कार्बॉक्सलिक एसिट लगाएंगे इसमें suffix क्या लगाएंगे तो उसको हमने बोला है special suffix special suffix कभी उप्योग करते हैं दो इस्तितियां उप्योग करने के लिए एक है cyclic compound में और दूसरा जो है एक दो से अधिक बार इस तरह से carbon वाला कोई functional group आता है तब इसमें क्या करेंगे देखे तो एक दो तीन तीन के लिए क्या होगा cyclopropane cyclopropane यह पढ़ चुके हो propane cyclopropane और bond निम के बाद हम लगाते हैं suffix तो देखे क्या नाम लिखेंगे इसके लिए carboxylic acid क्यों carboxylic acid में C consonant आता है तो इस E को नहीं अटाना है तो नाम हो जाएगा cyclopropane carboxylic acid इसका नाम ऐसा हो गया तो चक्री compound में इस तरह से नाम करन करेंगे आप समझ चुके होगे इन सब में कैसे करेंगे माल लेजे यह यह आ गया c o n h 2 c o n h 2 और यह माल लेजे 6 carbon की एक chain है ring है ring है तो ring में का इसमें 1 2 3 4 5 6 तो 6 carbon की ring है तो cyclohexane हुआ और इसका नाम हम लिखेंगे carbamite special suffix तो किन में किन में special suffix आ रहे है वो आप समझे जिसमें carbon है बागी जगा problem नहीं आएगा जैसे o h आ गया s h आ गया यह जबागी चीज़ें आ गई तो उसमें problem नहीं होगा तो चलो कैसे होगा cyclohexane यह रहेगा फिर इसका नाम क्या हुआ कार्बमाइट तो cyclocompounds के कुछ example बता रहा हूँ फिर उसके बाद open chain वाला आपको कुछ formula बताऊँगा उसके नामकरण बताऊँगा यह दो लाइने दो कुछ हब्दों को आप ध्यान से लिख लिजएगा अच्छे से लिख लेजगा तो कुछ example बता रहा हूँ इसको मैं मिटा रहा हूँ जस्ट इसी cyclic compound में यदी जैसे यह आगया दो बार तो भी आसान है one two दो जगा पर है तो नाम क्या हुआ इसका पूरे का नाम cyclohexane इसका क्या नहीं वो carboxylic acid तो कहां पर है one two पर है one हाइफन लगाने पर कॉमा two हाँ फिर डाई carboxylic acid acid अब समझ में आगया होगा कब ऐसा कर सकते हैं इस तरह के suffix का use कैसे कर सकते हैं कहां पर करेंगे आपको clear हो चुका होगा और बड़ी अच्छी बात और देख लें मालजे इसी तरह का cyclic chain है तो cyclic chain में c o o h c n लगा है तब वरीता इसको दी गई है तो one two three तो क्या होगा है यह नाम यह जो नाम है इसके लिए हम इसको मुख्या मार रहे हो तो इसको हम क्या मानेंगे prefix name में लेंगे है ना तो prefix name में इसका क्या साइनो होगा तो साइनो यूज करेंगे तो क्या होगा थ्री साइनो थ्री साइनो फिर यह cyclohexane है cyclohexane है और उसके बाद carboxric acid तो आपको समझ में आ गया होगा तो कुछ ही एक्जामपल बता सकता हूं मैं practice तो आपको करना पड़ेगा अलग अलग structure करना करके तो cycle compound होगा cyclic compound होगा तब इसमें special suffix को प्योग करेंगे यदि इसमें carbon है लेकिन आप बोलेंगे sir इसमें special suffix का क्यों यूज नहीं किया गया क्योंकि दो क्रियात्मक्त दो अलग-अलग क्रियात्मक्स होने की condition में एक को main और एक को god माना जाएगा substituent माना जाएगा जब substituent आ जाते हैं तो substituent का prefix लगता है जो कल तक आप देख चुके हो ठीक है एक example देखें c-o-o-h c-h-2 c-h-c-o-o-h c-h-2-c-o-o-h इससे पहले एक बात समझ लें c-h-2-c-o-o-h c-h-2 c-h-2 c-h-2-c-o-o-h जब carbon वाला समान क्रियात्मक समूं मैंने बुला carbon वाला समान क्रियात्मक समूं दो बार आते हैं तो एक को पहला और एक को अंतिम carbon माना जाता है जो कि हमने पिछले क्लास तक पढ़ लिया है आपको याद होगा तो ठीक है लेकिन दो से अधिक बार आया तो उसके किसी भी कारवन को पहला और अंतिम नहीं माना जाएगा उस चीज को उस इनको छोड़ दिया जाएगा इसमें क्या है इनको पहला ये दो है तो किसी एक को पहला और किसी दुसरे को अंतिम माना जाएगा अंतिम मनें, first and final अगर इसको पहला मनते हो तो one, two, three, four, five, six ऐसा numbering होगा लिकिन अगर एक से अधिक बार आ जाए मैंने क्या बोला जब, अभी मैंने लिखा था इसी line को जब, है ना कार्बन युक्त समान क्रियात्मक समू function group हो तो और कितने बार जब, कितने बार, दो बार मैं दो बार की बात करूँ पहले जब दो बार कार्बन युक्त समान function group हो तो, है ना एक ऐसे हैं, तो function group का function group का एक carbon प्रथम और दूसरा carbon अंतिम होगा ठीक है, जो इस example में नजर आ रहा है ठीक है तो इसका नाम क्या होगा, जब देखो एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, छे, कार्बन की chain है mention इसको नहीं छोड़ देना, अलग नहीं कर देना क्योंकि दो ही है तो छे है मतब हो गया, hex बात हो चुकी है अब से होई थी? हाँ, फिर bond single है, तो and bond नहीं भूलना ऐसा नहीं कि hex लिखे पिर suffix लिख दे, ऐसा नहीं होगा bond को रखना ही होगा, फिर इसके बाद इसमें नाम हो जाएगा, oic acid आता है, तो कहां पर one पर six पर है तो dash one, six dash die, oic acid, याने कि normal suffix का उप्योग किया जाएगा special suffix का उप्योग नहीं किया जाएगा इसमें क्या होगा, मैंने थोड़ी देर पहले लिखाया था, इसके लिए क्या लिखवाया था, इसको मिटा देता हूँ मैं, ऐसे कंडिशन की बात है मैं इस टेबल को बार बार इसलिए रख देता हूँ कि आपके सामने सब कुछ दिखाई दे ताकि कोई तकलीफ नहों आपको समझने में, आपके पास है, आपके कॉपी में वो अलग बात है पर यहाँ पर जो दिखता है मेरे समझाते समय, वो ज़्यादा अच्छे से क्लियर होता इसमें तो देखें, यहाँ पर, इसमें क्या हुआ है, मैंने कहा था, जब कार्बन युक्त, फंक्शनल ग्रुप, दो से अधिक बार आए, तो लेकिन एक बात और है, वो कार्बन की चेन के साथ हो, ऐसा नहीं कि ऐसा होने के बाद इसमें CH2 हो, फिर ही आया है वो किसी एक श्रिंखला में ही आये एक सांब, है ना, आये तथा वह किसी चेन से सीधे जुड़ा हो, हो, तो स्पेशल सफिक्स का उप्योग किया जाता है, तब यह हुआ कि इनको हम चेन का भाग नहीं मानेंगे, चेन के साथ जुड़ा हुआ मानेंगे, और यह हो गया चेन, कितने कारबन की चेन, वन, टू, थ्री, फॉर, फाइब नहीं, इसे हमने अलग कर दिया, तीन बार आया, चार बार आएगा, पांच बार आएगा, तो भी वो चेन के साथ जुड़ा होगा, तब ऐसे करेंगे, इनको इस तरह से अलग कर देंगे, तब होगा किसी एक को 1, 2, 3, इधर से भी करोगा, तो मतला बेखिए, तब क्या हुआ नाम, इसका पूरा नाम लिखेंगे, क्या वो तीन कारबन को बोलेंगे, प्रोब, सिंगल बार से जुड़ा हुआ है, तो N, है न यह नहीं, क्योंकि इसका नाम कर्बोक्सिलिक एसिड है, तो कहां पर है, डेश, याने हाइफन, 1, 2, 3, तीनों जगा जुड़ा हुआ है, कितने बार जुड़ा हुआ है, त्री टाइम्स, ट्राइ, क्या है, कर्बोक्सिलिक एसिड, तो आप इस जिसको यादर कर लिजेगा C.O.O.H. के लिए स्पेशल सफिक्स कर्बोक्सिलिक एसिड, C.O.X. के लिए कर्बहलाइट ये, C.O.N.H.2, M.I.D. के लिए कर्बैमाइट, एल्डिहाइट के लिए कर्बल्डिहाइट, और साइनाइट के लिए कर्बनेक्ट्राइल का उप्योग किया जाएगा, ठीक है, तो सारी चीज़े आप याद भी हो गया है और अपनी कॉपी में जो लिखा हुआ है उसको प्यूग कर लेज़े का अब मुझे इस टेबल के बाद अब मुझे टेबल नहीं लिखना है बस अब उसका उप्यूग कराना है कई एक्जाम्पल देते हुग है अब बोर्ड से ये खाली हो चुका है अब आपके दिमाग में आ चुका है और एक्जाम्पल देखें CH3 CH CN CH double bond CH CH CH2 CN यहाँ पर क्या करेंगे देखें साइनाइड दो जखों पर है कार्बन भी है तो हमने जो पहले रूल बताया था तीन दो से अधिक नहीं है दो के अंदर है तो दोनों समान है तो एक कार्बन जो है पहला होगा इसका एक कार्बन अंतिम होगा तो कौन सा पहला रखेंगे कौन सा अंतिम रखेंगे तो आधार पर लेकिन हमने वरीता देखे थे प्रिफरेंस देखे थे तो प्रिफरेंस में सेकंड प्रिफरेंस किसको जाएगा डेबल बॉंड को थर्ड प्रिफरेंस किसको जाएगा आ रहे हैं साइट चेंड तो इसमें इसके इन दोनों में अब इसको आधार मानेंगे तो कितन 1, 2, 3 पढ़ा रहा है 1, 2, 3 ये भी बोल रहे हैं कि दोनों दिशाओं में कर सकते हो तब थर्ड जब दोनों दिशाओं पर हो सकता है तो कोई न कोई एक आधार होगा जो एक ही दिशा को दर्शाएगा तब यहां पर फाइनल एक ही दिशा इस तरफ नज़र आ रहे है तो किधर से करेंगे अब इधर से नज़्दिक पड़ेगा ये वाला कार्बन का है न ये वाला तो 1, 2, 3, 4, 5, 6 ये होगा तो इसका नाम क्या होगा मिथाइल कोई से कर्बन पर है दूसरे पर तो होगा 2 मिथाइल 2 मिथाइल मेंचेन छे कर्बन का हैक्स डेवल बॉंड तीन पर है तो 3 इन और अब इसका नाम हो जाएगा सफिक्स योज होगा है स्पेशल सफिक्स योज नहीं होगा है न तो क्या हुआ एन पिर बोलो 1, 6, डाई तो एन, इहोगा क्योंकि इसके न से स्टार्ट होता है तो डाई नाइट्राइल येस अब मैं तोड़ा सा चेंज करता हूँ CH3 CH CN CN double bond CH CN CN and CN अब बताओ क्या करूँ एक चेंज है कर्बन की एक चेंज है इसमें देखो समान क्रियात्मक्समो समान का है समान का है कर्बन वाला समान क्रियात्मक्समो दो से अधिक बार आए तो ये इसे आप मार्किंग कर दो और ये जो है किसी एक चेंज के साथ जुड़ा होना यहां से स्टार्ट करेंगे, यहां से खतम करेंगे, तो यह साइड चेन में नहीं आएगा, यह बात हो चुकी है, क्लियर हो रहा है आपको ध्यान से, याद रखना, मेरी हर बात आपको तब समझ में आएगी, जब आप वाल्यूम वाइस पढ़ाई करते जाओगे, किसी एक द बैठ होगे, फिर एक दिन पढ़ होगे, तो नहीं हो पाएगा, इसका सबसे बड़ा रूल यही है, कि यह करम बार चलता है, और वाइस चलती है, है ना, तो आपने देखा, तब क्या हुआ बताओ तो जरब, यहां पर, अब नमबरिंग इधर से करेंगे, इधर से फंक्श चैन का नाम लिखो, पेंट, पांच करवन, पेंट, डबल बॉंट भी है, टू पर, तो टू, इन, और इन, और इन, होगा, क्योंकि से स्टार्ट होता है, तो क्या होगा, अब बोलो, वन पर, वन, टू, थ्री, फोर, एर फाइव, तो कितना हुआ, वन, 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 पर तो इसा नहीं कि एक बार वन लिखो गया, फिर थ्री पर है ये, तो थ्री और ये है, फोर पर है, तो टोटल कितने बार हुआ, एक, दो, तीन, चार, पाँछ बार है, वन, टू, थी, फोर, फाइव ताइमस है, तो फाइव ताइमस को बोलता है पेंटा, पेंटा, पेंटा अब तो समझ में आ गया कि जब एक से अधिक बार निसार दो से अधिक बार आता है C-N-C-O-O-H-C-O-X-C-O-N-H-2 और क्या C-H-O यानि इस सब में कर्बन है तो इसका special suffix होगा कार्बनेक्ट्राइल, कार्बॉकसलिक एसिड, कार्बहलाइड, कार्बैमाइड और C-H-O के लिए कार्बल्डिहाइड अल्डिहाइड है तो कार्बल्डिहाइड तो ये हो गया तो इस तरह से कंपॉंट्स के लिए हम जब ये आते हैं किसमें रिंग जैसे सरचनमर चक्री क योगी बनाते हैं तब इस तरह की चीजों के लिए हम कैसे उप्योग करते हैं वो क्लियर हो गया तो चक्री में यूज करते हैं और एक ही चैन पर ये लगा हो तब किस तेति में इनका कैसे उप्योग किए जाएगा वो होगा ये question अक्सर exam में आया हुआ CH2CN CHCN CH2CN इसको ऐसे भी लिख सकते हो कि CN CH2 CHCN CH2CN ऐसे हैं तो मतलब देखी हुआ क्या mention mention एक ही चीज़ तो हुआ क्या तब नाम क्या हुआ 123 प्रोप single bond N और E होगा net try 123 try net try तो मैंने बहुत सारे क्राम करा दिये चलो लगे हाथ एक छोटा सा माम करन और सिखा देता हूँ ether का ठीक है अभी बहुत सारे काम करने है न अभी आप सीख रहे हैं उसके बाद practice करेंगे बहुत सारे example दे जाओंगा practice करते जाओंगे अभी नहीं करा रो practice तो सारे rule पहले दिन से लेकर के अभी तक के सारे rules और सारे practice को करके रखे तो मैं अपनी तरफ से और भी बहुत सारे practice कराओंगा जिसमें आपको काम करना है ठीक है तो चलिए इथर वे कर्बनिक यॉगिक जिन में क्रियात्मक सम्मू फंक्शनल रूप O होता है इथर कहलाता है इस O के साथ दोनों दिशाओं से कर्बन की चेंज जुड़ी होती है आर जुड़ी होती है सब कुछ I.O.P.C. में चल रहे न General Name System में नहीं जा रहे हैं भी General Name System में बात बें चलेंगे तो इसमें O को नाम करन करते समें ध्यार रखना O को किसी एक Alkyl Group के साथ जोड़ देते हैं फिर उसका नाम पहले लिखते हैं जिसके साथ O जुड़ा हो उसका नाम पहले लिखते हैं उसका नाम लिखते समें ध्यान रखना होगा, कार्बन की चेन का नाम, मेट, एक, प्रोब्यूट, पेंट, हेग्स, हेप्ट, ऑप्नोन, डिक, जो भी होगा, अल्क, प्लस इसमें ऑक्सी लगा देंगे, क्योंकि इसके साथ ऑक्सिजन जुड़ा हुआ है, दूसरी बात है, जिनको हम छोड़ दिये, ऑक्सिन जिनके साथ जुड़ा हुआ है, उनके साथ, उनका नाम हुआ एलक ऑक्सी, और जिनको छोड़ देते हैं, उसका नाम हुजाएगा, एलक, कार्बन की चेन इसमें भी है, प्लस बॉन्ड ने, तब देखें, एकाथ एक्जांपल देखते हैं, CH3, OCH3, ऑक्सिजन के लिए, ये दोनों स्ट्रक्चर समान है, चाहे इसको जोड़ो या इसको जोड़ो मतलब एक ही है, तो एक के साथ मैंने जोड़ा, तो इसका नाम क्या हो गया, एलक, ऑक्सी, एलक, कितने कर्बन का चेन है या, ये चेन, इस चेन से नहीं मिला हुआ है भाई, बीच में ओ आ गया है, तो चेन बनिया नहीं बोलना, एक कर्बन, ये एक कर्बन, ये दो कर्बन हो गया, ऐसा नहीं बोल सकते आप, वो अलग है, तब, ये इसके साथ आपने जोड़के क्या बोलेंगे बोलो सिस्टम बनाया मैंने Elk Oxy तो क्या नम होगा एक Carbon Elk की जगा हो गया? Meth Meth हो गया और लगाएंगे Oxi तो हो गया Medhoxy और ये बच गया इसका नम क्या हो एक Carbon कहें तो Meth मिथ और सिंगल बॉंट माना जाएगा इस जगह पर मीथेन तो क्या हुआ है बोलो मिथ ऑक्सी मीथेन देखते जाएगे CH3 CH2 सिंगल बॉंट O CH2 CH3 तब बोलो क्या फिर वैसे ही करेंगे एक के साथ ऑक्सीन को जोड़ेंगे चाहिए इसके साथ जोड़ेंगे उसके ऑक्सीजन का नाम लिखेंगे ऑक्सी तो क्या हो जाएगा इसका नाम सारी दो कर्बन है एथ ओक्सी एथ ओक्सी और ये बच गया पार्ट दो कर्बन का चेन है एथ एन एथेन चलिया अब देखें CH2 डबल बॉंट CH सिंगल बॉंट O CH2 CH3 अब बताओ ऑक्सीन को किस के साथ जोड़ेंगे डबल बॉंट वाले के साथ जोड़ेंगे क्यों अच्छा चलिए इसका नाम अगर मैं इसके साथ जोड़ता हूं तो बॉंट का नाम कैसे लिखोगे अगर नहीं जोड़ता हूं इसको इसके साथ जोड़ता हूं तो इसके साथ बॉंट नेम लिखने का आसान हो जाएगा elk and elk in तो double and triple bond वाले कार्बन शिंखला के साथ नहीं जोड़ेंगे तो किसके साथ जोड़ेंगे जिसमें ऐसा ना हो तो इसका नाम हो जाएगा ethoxy बोलो और इसका नाम हो जाएगा साफ साफ नजर आ रहा है one two मैं लिखने के जोड़ भी नहीं है one two ही लिखने के जोड़ें यह जगा पे क्योंकि one पर ही आएगा यह तो क्या होगा eth double bond in 18 चलिए इधर आओ लिख लिए है नोट कर लिए जब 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 अब देखो कुछ और changes करतों में उसमें अब देखो CH3 O C2 H5 C2 H5 O CH3 दोनों एक ही चीज़ है अगर समझो तो O के साथ दो Alkyl group जड़ा हुआ है 1 CH3 C2 H5 बस वही है उसमें जब दोनों एक ही ते दोनों का नाम एक जैसा होगा सवाल यह है कि इसमें oxygen को मैं किस के साथ जोड़ू और उसको alcoxy करूँ ठीक है तो याद रखना oxygen को हमेशा छोटा समझो के साथ जोड़ा जाता है छोटे के साथ जोड़ेंगे और उसका नाम पहले लिखेंगे क्या नाम होगा बताओ बोलो ना कितना carbon है तो क्या होगा methoxy oxy लगाना है और फिर इसके बाद main chain नाम लिख देना क्या नाम है alcanem, bondem, क्या होगा कितना carbon है दो, दो को क्या बोलते है इत, single bond and इत है इसमें नाम क्या होगा oxygen को किस के साथ जोड़ेंगे oxygen को किस के साथ जोड़ेंगे छोटे वाले के साथ जोड़ेंगे और नाम पहले लिखेंगे जिसके साथ oxygen लिखा जाता है उसका नाम पहले लिखा जाता तो ये भी myth oxygen यह नहीं कि सर इधर उदर उल्टा सिदा कर दियो तो हम ऐसा कुछ नहीं है अब समझ महीं बात है तब CH3 CH2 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 CH3 O C2 H5 अब क्या करेंगे यहां से शुरुबात नहीं करेंगे क्योंकि एक पूरा chain बनना है देखे रहे आप हलो तो यह पूरा chain बन गया main chain हो गया यह फिर और बच गया वो oxygen के साथ है तो क्या हुआ ethoxy तो कहां पर है वो 123 123 12345 तो क्या होगा ethoxy सहीं है ethoxy main chain paint single bond n हो क्या ऐसा भी हो सकता है चलो इसमें नाम क्या होगा पहले यह सब शुरुवात के कुछ नामकरण है इस शुरुवात के नामकरण को समझ लो बहले ठीक है फिर इसके बाद हम advance करेंगा तो असान हो जाएगा तो बोलो क्या हुआ इनका नाम बताईगा बोलो यह main chain होगे असर आपका अब यह बच गया oxen के साथ alkyl oxen के साथ alkyl ethoxy ethoxy दो जगा पे है तो क्या होगा 1, 2, 3, 4, 5, 6 बोलो 2, 3 diethoxy होगा ना main chain नाम लिख दो hex N कहीं पर double point होगा तो in hexine triple point होगा तो hexine ठीक अब चलो थोड़ी से एक example और देखते हैं CS3 CHOC2H5 CH2 CH double point CH2 अब यह बताओ मुझे यहाँ पर दो तरह के function को पाए एक इधर वाला और एक double point वाला तो यह तो ethoxy होगा clear है यह main chain होगा यह भी clear है ठीक पर numbering के धर से करूँ इधर से करूँ के इधर से करूँ आप बताओ वरीधा टेबल में double bond उपर आता है की ode उपर आता है चक करो ओ उपर आता है की double bond बोलो याद करो जल्दी से अब बोलो याद करोँ आता है अब समझ मैं हाँ उस वरीधा टेबल में double bond उपर है ओ double bond फिर triple bond फिर ओ है तो ओ तो नीचे है तो इसको आधार नहीं मानेंगे numbering के लिए आधार मानेंगे इसको तो 1, 2, 3, 4, 5 यही तो science है तो नाम होगा अब 90% बच्चे यही करेंगे कि इसको आधार मान करके इधर से numbering करेंगे क्योंकि बफंक्शनल क्रूप है लेकिन वरीता ने खास तोर भी बताया है कि हमने इसको पहले वरीता नहीं दिये double bond को पहले वरीता दिये फिर double bond को second third दिये उसके बाद फिर जा करके last में हमने दिया इधर को आप समझे माई बच्चे ठीक तो क्या हुआ इसका नाम हो जागा फोर इथोकसी मेंचेन पेंट कितना पढ़ है वन इन इस तरह से नामन क्लेचर होता है तो आज की क्लास यहीं पर समाप्त करते हैं नमस्कार झाल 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 झाल